नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज सावन के महीने में शिवलिंग पूजना पूजा करने के लिए एक ऐसे उपाय को लेकर आई हूँ जो हमारे बच्चे 1980 के बाद पैदा हुए और 2000 तक के जो बच्चे अनमेरिड बैठे हैं अभी तक। क्योंकि मैं कमेंट बॉक्स में पढ़ती हूँ, बहुत सारे बच्चे बच्चियाँ अपने जब जन्म डेट लिखते हैं तो बहुत दिमाग परेशान हो जाता है कि 1990 के बाद के बच्चे तो चलो लेट हो गए हैं, लेकिन 1980 के बच्चे जो हैं जन्मे हुए उसके बाद से 1980 से 1990 के बीच में जन्मे हुए बच्चे भी अभी तक अविवाहित बैठे हैं और लेट हो रहे हैं। चूँकि आप समझते हैं कि हमारे समाज का एक रवैया है कि विवाह शादी एक समय के अनुसार जब होते हैं तभी अच्छे लगते हैं, लेकिन भगवान की मर्ज़ी के आगे, जोग संजोग के आगे, जन्म कुंडली के ग्रह नक्षत्रों के आगे कई बार जोर नहीं चलता है। बिना कारण से, बिना किसी वजह से बच्चे रुके हुए बैठे रहते हैं बिना शादी के, जबकि समाज का जो एक निर्माण है वो विवाह शादी के बाद ही सभी बच्चों का शुरू होता है। हमारे समाज में आगे वंश बढ़ना, आगे परिवार चलना, आगे रिश्तेदारियां बनना, वो सब विवाह के बाद शुरू होता है। तो वो सब जो होता है वो रुक जाता है वहीं के वहीं। तो स्वाभाविक है कि माता-पिता का परेशान होना और उन बच्चों का परेशान होना, और ऐसे बच्चे फिर समाज परिवार से कटने लगते हैं, जो हमारे समाज के जो अच्छे समाज का निर्माण हो सकता है उसमें ये बहुत बुरी बात है। तो आज मैं एक ऐसा उपाय लेके आई हूँ सब बच्चों के लिए जो इस उपाय को करें और भोलेनाथ से मैं प्रार्थना करूँगी कि वो आपकी ज़रूर इन चार सोमवार के अंदर अंदर ही मनोकामना पूर्ण करें और शीघ्र आपके विवाह से सगाई तय हो जाए, तय अभी हो जाए चाहे चतुर्मास के बाद शादियाँ हो। तो आपको करना क्या है, चारों सोमवार को आपको इस उपाय को करना है। हर सोमवार को आपको करना है। सोमवार के दिन आप सुबह नहा धो लें, जब स्वच्छ वस्त्र पहन लें तो उसके बाद से अपनी पूजा की तैयारी करें। देखिए, मैं शिवलिंग बनाने का तरीका आपको बता रही हूँ, आपको पूरी पूजा नहीं बता रही हूँ। इसमें पूजा आप सभी जिस तरह से तयशुदा पूजा होती है उसी तरह से पूजा करेंगे। आप पूजा की वो सारी तैयारी करेंगे, फूल, धूप, दीप, बत्ती, नैवेद्य, सब चीज़ों से आप पूजा वैसे ही करेंगे भोलेनाथ की।
अभिषेक भी उसी तरह से करेंगे। लेकिन इसमें अभिषेक एक विशेष तौर से इस बनाए हुए शिवलिंग का बहुत ज़रूरी है। आ, वो भी मैं आगे आपको बताती हूँ। तो आपको करना क्या है कि थोड़ा सा मिट्टी लेना है। आ, जैसे अगर ढेले में मिट्टी हो, अगर ढेले में मिट्टी हो तो उस मिट्टी, उस ढेले को थोड़ा सा काट छांट के थोड़ा सा अगर आप तैयार कर सके तो। अब ढेले में मिट्टी मिलती नहीं है, जो पक्की मिट्टी होती है वो ढेले में नहीं मिलती है <clears throat> उसको थोड़ा सा पानी में भिगो लीजिए, थोड़े से पानी में भिगो लीजिए ताकि वो सख्त सख्त मिट्टी हो। और उस मिट्टी को छोटा सा एक गोला बना के और बिल्कुल एकदम गोल बना के और नीचे उसके थोड़ा सा हाथ से एकदम प्लेन कर लीजिएगा ताकि वो प्लेट में टिक सके। और उसे आपको ज़्यादा कलाकारी की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही करना है। और सामने जो आपके हिस्सा रहेगा, शिवलिंग का जो सामने हिस्सा रहेगा, वो आपको तीन अंगुली लगा देनी है उसमें तिलक लगाने का के हिसाब से तीन अंगुली का निशान बना दीजिएगा। और उसके साथ ही आपको उसे थोड़ा सा थोड़ी देर रहने दीजिएगा। तुरंत गीले की ही पूजा मत करिएगा, थोड़ा सा आधा घंटा उसे रुक के जब वो थोड़ा सूखा सूखा हो जाए तो उसके ऊपर फिर उसको प्लेट में रख के या थाली में रख के आप फिर जैसे पहले गुरु पूजा, गणेश पूजा, <clears throat> Parvati पूजा और उसके बाद से भोलेनाथ की पूजा ज़रूर करिए। और सारी पूजा वैसे ही करिए उनकी, लेकिन एक विशेष चीज़ कि दूध आप जो अर्पित करेंगे वो दूध खाली अर्पित नहीं करेंगे, उस दूध में आपको केसर मिलाना होगा। अब देखिए, अपनी ज़रूरत के लिए थोड़ा सा अगर कुछ खर्चा करना पड़े तो ज़रूर करना चाहिए। आपको केसर की एक डिब्बिया ले आनी चाहिए। पूरे सावन के महीने में आप अगर केसर वाला दूध अर्पित करते हैं भगवान को, इस सोमवार को तो ज़रूर करना ही करना है, लेकिन पूरे सावन के महीने में अगर केसर वाला दूध अर्पित करते हैं तो गुरु स्ट्रोंग होते हैं, बृहस्पति स्ट्रोंग होते हैं, आपके भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं केसर वाले दूध से। तो हल्दी वाला, हल्दी चूँकि भोलेनाथ को चढ़ती नहीं है, माँ पार्वती को चढ़ती है, तो हल्दी वाला दूध तो मैं नहीं कहूँगी, आपको केसर वाला दूध आपको ज़रूर अर्पित करना चाहिए। इस उपाय को आप चार सोमवार करें, अपने हाथों से शिवलिंग बनाएं। मंदिर में शिवलिंग की पूजा, अगर इतनी विकट परिस्थिति है कि इतने 1980 के सन के जन्मे हुए बच्चे भी अभी तक बिना शादी के बैठे हैं, तो उन्हें अपने हाथों से भगवान का निर्माण करके, भोलेनाथ का निर्माण करके और शिवलिंग बनाकर प्लेट में रख के पूजा करनी चाहिए। हाँ, आप कहोगे कि उस शिवलिंग का फिर करेंगे क्या, तो उस शिवलिंग को आप अगले दिन विसर्जित करके आ सकते हैं। जल हो पास में, कोई पानी की व्यवस्था हो तो पानी में विसर्जित करिए आइए, उस सामग्री सहित जो सामग्री आपने अर्पित किया, फूल फल पत्ती जो भी करी है, तो फल और मिठाई तो जैसे प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लेते हैं, लेकिन बाकी चीज़ें जो आपने अर्पित करी हैं, बेलपत्र वगैरह सब कुछ, तो वो वहाँ आप अर्पित करिएगा। जल जो आप दूध अर्पित करते हैं केसर वाला, वो भी सारा आप वहाँ विसर्जित करिए। और अगर वहाँ नहीं है तो पीपल के नीचे छोड़ के आ सकते हैं। अगला सोमवार जैसे ही आएगा आपको फिर से नए शिवलिंग का निर्माण करना है। ये आप करके देखिए, सौ सौ नहीं एक हज़ार एक सौ परसेंट आपके मनोकामना शीघ्र पूर्ण होगी। ये अनमेरिड लड़के लड़कियों को मैं कहूँगी कि वो ज़रूर करें इसको। वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय भोलेनाथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thanks for waching.